Welcome back to Sandipani Educational Academy. चलो, हमने लास्ट वीडियो में जो हमारा लेसन है Caterpillar उसको स्टार्ट किया था, उसको मैंने आपको समझाया था। अब इसकी जो एक्सरसाइज है वो हम करेंगे। चलो, पहली एक्सरसाइज है tick right correct option to complete the following sentence. The caterpillar was in a hurry because, caterpillar क्यों जल्दी में था? He want to walk the green stalk, he was very hungry, he was going to turn into butterfly. तो क्यों उसको जल्दी थी? क्योंकि वो बटरफ्लाई में टर्न होने वाला था, इसलिए तो थर्ड वाला आएगा। The caterpillar will spin and die. वो स्पिन एंड डाई क्यों हो जाता था? क्योंकि it has to live again as a butterfly. Okay, butterfly बन के वापस जीने के लिए वो स्पिन होके डाई हो जाता था। चलो, ये हो गई first exercise. Exercise number two, answer the following question. पहला क्वेश्चन है what does a caterpillar look and feel like? कि Caterpillar कैसा दिखता था और उसको क्या फील होता था। तो पहला आंसर आएगा a caterpillar looks brown and furry and feel like a butterfly. Okay, चलो उसके इसकी जो भी आंसर है उसकी पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगी। उसको बाद में आपको क्या करना है, नोटबुक में कॉपी करना है। What do caterpillars become after they die? जब कैटरपिलर्स मर जाते हैं उसके बाद वो क्या बनेंगे? तो क्या आएगा? बटरफ्लाई आएगा। Caterpillars become a butterfly after they die. Okay, तो ये हो गए हमारे दो क्वेश्चन के आंसर। चलो उसके बाद का है व्हाट्स द गुड वर्ड, ये हमें कॉलम को मैच करना है। तो देखो बटर, तो इसके साथ क्या आएगा? कोट आएगा, कॉम्ब आएगा, बॉल आएगा, बॉन आएगा, फ्लाई आएगा, फ्लावर आएगा। तो बटर है तो ऑब्वियसली क्या आएगा? बटरफ्लाई, तो इसके साथ आएगा बटरफ्लाई। सन, तो सन क्या आएगा? Flower, sunflower. Back, back coat, back comb, back ball, back bone, क्या आएगा? बैक बॉन। हम बोलेंगे तो हमें अपने आप पता चल जाएगा कि किसके साथ ये मैच होता है और वर्ड्स बनता है। हम ऐसा तो नहीं लिख सकते ना बैक फ्लावर, बैक बॉल, ऐसा तो नहीं लिख सकते ना। तो क्या आएगा? Back bone. फुट, तो फुट बॉल हो गया ना match. Football. Rain, rain coat और हनी कॉम्ब। ओके, तो ये आपको करना है नोटबुक में कॉपी। चलो उसके बाद की एक्सरसाइज देखते हैं। Make as many words as you can from the given word caterpillar, one has been done for you. क्या कहा है हमें यहाँ पे, क्या करना है हमें? ये एक बड़ा सा वर्ड दिया है हमें Caterpillar, तो हमें इसमें से अलग-अलग वर्ड्स निकाल के जो वर्ड्स बनते हैं वो वर्ड्स बनाना है। जैसे कि P A T pat words बना, देखो C A T cat words बना, C A R car words बना, T A P tap words बना। ई ए आर ईयर बनता है। ए डबल एल ऑल बनता है। आर ए टी रैट बनता है। तो ऐसे मैंने इतने सारे वर्ड्स बनाए हैं। बाकी के जो वर्ड्स हैं, उसको आपको होमवर्क में घर पे आपके मम्मी पापा की हेल्प की मदद से बनाना है, ठीक है? इतने मैंने बनाए हैं, बाकी के one, two, three, four, five words है वो आपको होमवर्क में करना है। चलो उसके बाद का देखते हैं, ग्रामर का पॉइंट है। My mother bought me a pair of shoes. मेरी मम्मी मेरे लिए शूज़ की पैर लाई, यानी कि जूते लाए। Dash were very pretty, तो वो बहुत अच्छे थे। तो यहाँ पे वेर है तो यहाँ पे क्या आएगा? दे और ईट है तो क्या आएगा? दे आएगा। The ant climb on a leaf, dash was safe. Ant leaf पे चढ़ रही है। ईट ने देम, तो किसकी बात हुई है? The ant की बात हुई। तो आंट क्या है? एनिमल है, तो उसके साथ क्या आएगा? ईट आएगा। The bird was flying to dash nest. Bird किसकी बात हुई है? बर्ड। बर्ड जो है, पक्षी जो है, वो अपने माले में उड़ रहा है, तो वो अपने माले में उड़ेगा, दूसरे के माले में तो नहीं उड़ेगा, तो क्या आएगा? Its nest. Okay. Jane was in a hurry, Jane hurry में थी। Dash was going to miss the bus, तो उसने बस मिस कर दी। जाने लड़की का नाम है, तो क्या आएगा? She. She was going to miss the bus. Tom trip over the stone dash hurt his leg. वो स्टोन के ऊपर से कूदा तो उसने अपने पग में चोट आ गई, तो क्या आएगा? ही हर्ट his leg, क्योंकि टॉम लड़के का नाम है, ठीक है। चलो उसके बाद देखो क्या करना है, इसका प्लूरल वर्ड बनाना है। लीफ, तो लीफ का प्लूरल क्या बनेगा? लीव्स आएगा। स्टॉक, तो इसके पीछे क्या लगेगा? एस लगेगा। बर्ड, तो बर्ड्स के पीछे भी क्या लगेगा? एस लगेगा। स्पॉट, तो स्पॉट के पीछे भी क्या लगेगा? एस लगेगा। टॉड, तो टॉड के पीछे भी क्या लगेगा? टॉट्स। और बटरफ्लाई, तो क्या बनेगा? बटर एफ एल वाई का आई होके ई एस लगेगा, ठीक है। तो ये हो गया सब। उसके बाद का जो लेसन है वो हम हमारे अगले वीडियो में स्टडी करेंगे।